सब्सक्राइब कीजिए SGM पबली स्कूल चैनल को और बेल आइकन को दवाईए। मश्कार बच्चो, हेंदी व्याकरन कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चो, आज हम कक्षा 4 का पार्ट नमबर 13 पढ़ेंगे, जिसका नाम है विलोम शब्द। विलोम शब्द का मतलब होता है, फुल्टे शब्द वाले अर्थ। चित्रों को देखिए और नीचे दिये गए शब्दों को पढ़कर समझ ये। देखिए, यहाँ पर जो बच्चा है, वो क्या कर रहा है? फूल को सूंग रहा है। और दूसरे चित्र में बच्चा रुमान अपनी नाप पर रख रहा है। इसका मतलब यहाँ जो फूल सूंग रही है लड़की उसको हम बोलेंगे सुगन यानि खुश्बू ले रही है। और यहां पर दूरगन यानि बदबू आ रही है। दूसरे चित्र में शाकहारी और मासाहारी यानि शाकहारी का मतलब होता है जो जानवर गास खूस खाता है। हरी पत्तियां खाता है और मासा हरी का मतलब जो जानवर सिरिफ मास खाता है तो यह इनके उल्टे अर्थ यानि शब्द हैं शाकाहरी मासाहरी बच्चों उपर बाई और दाई तरफ दो दो चित्र दिये गए हैं इन चित्रों के नीचे दो दो शब्द भी दिये गए हैं इन शब्दों को ध्यान से पढ़कर पता चलता है कि दुर्गंद शब्द का उल्टा अर्थ बताने वाला शब्द दुर्गंद है यानि जो सुगंद शब्द है उसका उल्टा अर्थ बता रहा है वो कौन सा अर्थ बता रहा है दुर्गंद शब्द इसी तरह से शाकाहारी शब्द का उल्टा मासाहारी होता है इस परकार के शब्द विलोम या विप्रित आर्थक शब्द अर्थ वाले शब्द कहलाते हैं ठीक है विलोम शब्द की परिवासा क्या होती है एक दूसरे का विप्रित अर्थ प्रकाट करने वाले शब्दों को विलोम या विप्रित तार्थक शब्द कहलाते हैं विलोम शब्द जैसे ये शब्द है आपका और ये विलोम में इसका आना जाना अन्दकार प्रकाश यानि जो शब्द उल्टा अर्थ बताते हैं एक शब्द का उसको हम विलोम शब्द कहते हैं आज्या अवाग्या अम्रित बिश ठीक है बच्चों तो ये हैं आपके यहां पर बहुत सारे विलोम शब्द दिये हैं आप इन में से पंद्रा विलोम शब्द अपनी कॉपी में लिखेंगे और याद करें ठीक है आओ दोहराएं विलोम शब्दों को विप्री तार्थक शब्द भी कहते हैं विलोम शब्द आपस में एक धूत्रे का उल्टा अर्थ द्यत करते हैं आओ गुल गुल आएं उल्टा अर्थ जो शब्द बतलाते बच्चो वे विलोंग शब्द कहलाते तो ये था आपका पार्च विलोंग शब्द ठीक है बच्चो